So guys I just breach my five thousand dollars funding account challenge phase two और मेरे को मेरे हर एक फ्रेंड ने बोला कि भाई तो ये वीडियो मत बना, मत डाल कि इससे तेरी रीच कम होगी, ये होगा, वो होगा। बट मैंने किसी की नहीं सुनी। अगर मैं आप सबको बता रहा हूँ कि भाई मैंने तीन दिन में अकाउंट क्लियर करा, पाँच दिन में अकाउंट क्लियर करा, तो मेरा फ़र्ज़ बनता है ये दिखाना कि भाई मेरे अकाउंट ब्रीच भी करा है। मतलब मेरे से गलत, मेरे से भी गलतियाँ होती हैं। जो भी लोग सोचते हैं कि भाई सक्सेसफुल ट्रेडर गलतियाँ नहीं करते, तो सबसे गलतियाँ होती हैं। और ये जो गलती है, मतलब आप सब लोग हंसोगे इस पर कि मतलब मतलब कैसी गलती करी। ये कोई ऐसी गलती नहीं है कि मेरे बहुत ज़्यादा स्टॉप लॉस हिट हो गए या मैंने अपना इमोशन पे कंट्रोल नहीं करा है ना, या साइकोलॉजी मेरी ख़राब हो गई, ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो मैं आपको बताता हूँ हुआ क्या। मेरा अकाउंट फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड हो गया था, सिर्फ फिफ्टी डॉलर्स रह गया था। एंड मेरी रनिंग ट्रेड्स चल रही थी बिटकॉइन में भी एंड गोल्ड में भी। फ्राइडे को, फ्राइडे नाइट की बात है, बिटकॉइन भी मैंने बॉटम से ले रखा था एंड गोल्ड अप्रॉक्स एट्टी फाइव से, और उसमें मेरा two thirty dollar approx profit चल रहा था। तो हुआ क्या, रात के ढाई बज रहे थे एंड मैंने सोचा कि दोनों मेरी पोजीशन रनिंग थी, बिटकॉइन में जीरो पॉइंट जीरो एट लॉट था एंड गोल्ड में जीरो पॉइंट जीरो नाइन। मैं आपको दिखा दूंगा अभी फोन में अगर आपको ट्रस्ट ना हो तो। तो हुआ क्या, मैंने बेसिकली अपना स्टॉप लॉस लगा दिया दोनों में और मैं सो गया अलार्म लगा के कि थ्री ट्वेंटी का, कि थ्री थर्टी पे मार्केट्स क्लोज होती हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या ही मूवमेंट होगी, मैं सो गया। तो हुआ क्या, मैं थ्री ट्वेंटी पे उठा, मतलब स्मॉल नैप लिया मैंने बस, एंड साथ के साथ मेरे को वो एग्जिट नहीं पोजीशन थ्री फिफ्टीन का टाइम था, मैं पाँच मिनट लेट हो गया। एंड वीकेंड पे क्या हुआ, एकदम से गोल्ड की तो कोई टेंशन नहीं थी क्योंकि वो ऑल टाइम हाई पे था, टू सेवन वन सिक्स था, मतलब प्रॉपर बुलिश था। एंड उसमें मैंने अपना stop loss two seven zero five का लगा रखा था। एंड बिटकॉइन में भी मेरा स्टॉप लॉस लगा हुआ था, बट बिटकॉइन वीकेंड पे नीचे बहुत आ गया। एंड जैसे ही मंडे मैंने मंडे को भी मैंने यही गलती करी। इसमें मेरी गलती क्या है, मैं इतना ज़्यादा लीनियंट हो गया, मैं आराम से सो रहा हूँ भाई, आराम से सो रहा हूँ, मतलब लिटरली फ्राइडे को भी यही गलती हुई और मंडे को मैंने यही सेम गलती रिपीट करी, रात को दो बजे सो रहा हूँ, मतलब दो घंटे और जाग लेता। मेरे को मेरे दोस्तों ने बोला कि गोल्ड की पोजीशन एग्जिट कर दी हो, जितने मेरे क्लोज फ्रेंड्स हैं मैंने सबको बताया था, बट मैं आराम से सो रहा हूँ, सुबह सात बजे का अलार्म लगा रखा है, मतलब इतना लीनियंट हो गया कि भाई क्या ही हो जाएगा, मार्केट क्या कर लेगी, इतना थोड़ा नीचे आ जाएगी, दोनों में थोड़ा एसएल चले जाएंगे, गोल्ड इतना थोड़ा डंप हो जाएगा। और वही हुआ, market always does unexpected things. पता नहीं क्या सुबह चाइना की कोई न्यूज़ आई कि थाउजेंड टन्स, पता नहीं गोल्ड का ये वो हुआ, मतलब जो भी न्यूज़ थी भाई गोल्ड डंप हुआ एकदम से। और मैं सात बजे उठा, मैंने देखा मेरा अकाउंट ब्रीच और daily limit, daily loss limit exceed हुई थी। अप्रॉक्स मेरा one sixty dollars, one seventy dollars का एसएल बिटकॉइन में लगा एंड सेवेंटी एट्टी का इसमें गोल्ड में, और बाकी थोड़ा फीस वगैरह था कि ओवरनाइट होल्ड करी। ओवरऑल मेरा टू फिफ्टी डॉलर्स का लॉस हुआ एंड अकाउंट ब्रीच। सुबह सुबह ही मेरा पूरा मूड खराब होना क्या था। बस आज आज की बात है ये मंडे की, और मैं मंडे को ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो इससे आपको ये सीखने को मिलता है कि मतलब कभी भी मार्केट अनएक्सपेक्टेड है, हर दिन वो उसको नई चीज़ें करेगी करेगी करेगी, नई चीज़ें आपको हर बार देखने को मिलेगी, कभी भी उसको लीनियंट मत लो। मैं मतलब इतना खुद को समझने लगा कि भाई क्या ही हो जाएगा मार्केट, मैंने स्टॉप लॉस लगा ही रखा है। और मतलब गोल्ड में भी मेरा स्लिपेज लगा, एंड बिटकॉइन में भी स्लिपेज लगा एंड बिटकॉइन में ट्वेंटी फाइव डॉलर्स का मेरा अप्रॉक्स उन्होंने फीस ली। ओवरनाइट होल्ड करने गोल्ड में पंद्रह डॉलर की फीस ली, फोर्टी डॉलर्स तो सिर्फ फीस ही दी मैंने। मतलब फंडिंग अकाउंट्स में कभी भी ओवरनाइट पोजीशन होल्ड करो ही मत, मतलब लिटरली कभी भी मत करो। और मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने मतलब मेरी सबसे बड़ी गलती क्या है, मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ कि मैंने गलती करी है। पहले मैं एक्सेप्ट भी नहीं करता था कि भाई गलती हुई है, मतलब but now I have to accept. और मैं वीडियो भी इसलिए बना रहा हूँ कि आज से जब मैं कुछ टाइम बाद देखूँ तो मेरे को पता लगे कि मैं ऐसी गलतियां भी करता था, ऐसी पागलों वाली बुलशिट बुलशिट मिस्टेक्स भी करता था। ये मतलब गलतियां मैं ना रिपीट करूँ इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अब मेरे व्यूज़ कम हो रहे हैं, होते रहे मतलब, और जो भी बिगनर है उसको भी पता लगे कि भाई ऐसी गलतियां नहीं करनी है यार, क्योंकि अब जो भी आ रहा है दिखा रहा है कि अकाउंट क्लियर हो गया दो दिन में, क्या सीखने को मिल रहा है? गलतियों से सीखो भाई, मेरी गलतियों से सीखो, सबकी गलतियों से सीखो। सो, मैं बोल रहा था कि मेरी सबसे बड़ी मिस्टेक क्या थी कि मैं अटैच हो गया ट्रेड से। मेरा सिर्फ फिफ्टी डॉलर्स का प्रॉफिट रह गया था अपना सिर्फ अकाउंट क्लियर करने के लिए, और मैं सोचता रहा कि भाई बस बिटकॉइन ऑल टाइम हाई मार दे जल्दी से, है ना, अभी तो दो ही बजे हैं, तीन बजे मार्केट क्लोज होनी, ऑल टाइम हाई मार दे या गोल्ड थोड़ा सा और ऊपर चल जाए फिफ्टी सिक्सटी पिप्स, मेरा अकाउंट क्लियर। इतना अटैच हो गया और मतलब इतनी ज़्यादा मैंने पागलपंती कर दी। मेरे को फर्क भी नहीं पड़ना चाहिए था कि भाई एसएल जा रहा है या टीपी जा रहा है, मेरा टीपी लगा तो एग्जिट करो, बट नहीं, मेरे को था कि अकाउंट क्लियर करना है फ्राइडे को, अकाउंट क्लियर करूंगा आराम से, एक दो दिन सैटरडे संडे की ब्रेक है, रियल अकाउंट मिल जाएगा मंडे को। यही मैंने सबसे बड़ी पागलपंती करी। और यहाँ पे आप मेरे ट्रेड्स देख सकते हो, इसमें मेरा लॉस सिर्फ realise PNL forty four dollar profit में है, बट फिर भी मेरा अकाउंट ब्रीच हुआ। एंड लिटरली मैं आपको दिखाता हूँ, ये आप देख सकते हो ट्वेंटी थ्री डॉलर्स की बिटकॉइन की फीस कटी है जो मैंने होल्ड करा, ठीक है, एंड ये गोल्ड की फीस कटी है, और ये सी ट्रेडर है, इसमें आप देख सकते हो ये गोल्ड की फीस कटी है। मतलब दोनों ने इतनी ज़्यादा फीस कटी है। और सबसे बड़ा ब्लंडर ये मैंने करा, सबसे ज़्यादा बड़ा। फ्राइडे को भी मैंने मतलब अपनी नींद के चक्कर में हुआ है मेनली ये, फ्राइडे को भी मैंने यही सेम चीज़ करी है, मंडे को भी आराम से मैं सो रहा हूँ, लिटरली आराम से। और ये मेरे साथ दूसरी बार हुआ है, तो मैंने सोचा रिकॉर्ड करके बताऊँ आपको भी, क्योंकि जब भी मैंने सुना जितने भी मेरे बाकी के भी दोस्त हैं जो पहले थे, और मेरे साथ बहुत सारे लोगों का आते हैं कि भाई फिफ्टी डॉलर्स का प्रॉफिट रह गया और वहां से हमने अकाउंट ब्रीच करा। मेरे साथ सेम चीज़ हुई भाई, मैं मैं अब भी वो गलतियां कर रहा हूँ, मैं अब भी मतलब इमोशनलेस नहीं बन पा रहा हूँ, मैं उस वे पे हूँ, उस पाथ पे हूँ धीरे धीरे कि मैं इमोशनलेस बनूँ, बट थोड़ा टाइम लगेगा। अब अगर मैं इमोशनलेस होता तो मैं अपना ढाई बजे ट्रेड काट के सोता, सिंपल सी ये बात है, है ना। मैंने अपना रनिंग ट्रेड छोड़ दिया, क्यों छोड़ दिया कि भाई मंडे को खुल जाएगी market, and then we blame our destiny कि भाई किस्मत खराब है, ये खराब है। और मेरा loss literally two fifty five dollars का हुआ है, पाँच डॉलर अगर लॉस कम होता ना तो मेरा अकाउंट बचा रहता ही है, है ना। मेरे को तो पता ही नहीं था मेरा लॉस मतलब डेली लिमिट एक्सीड हो गया, मैंने मेरे को क्या पता प्रॉफिट दिख रहा है यहाँ पे। मैंने सोचा चलो कोई बात नहीं, दो ढाई सौ डॉलर का लॉस हो गया, दोबारा रिकवर करूंगा। बस थोड़ा सा गुस्सा आया, बट जब मैंने ट्रेड देखा, मैंने लेने की कोशिश करी तो ट्रेड नहीं लिया गया।
ये मेन चीज़ हुई। और यही मतलब आप सबको ये गलतियां नहीं करनी भाई, ये जो जो मैं पागलों की तरह ये जो मैंने गलतियां कर दिया, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अब पचास बंदे देख रहे हैं, सौ बंदे देख रहे हैं, बट बट जिस भी बंदे को ये चीज़ समझ आ गई तो मेरे लिए सही है, क्योंकि मैंने ये गलती की, मैं नहीं चाहता कि किसी और के साथ भी ये गलती हो, क्योंकि इस फेज पे आके बहुत बुरा लगता है भाई, लिटरली बहुत बुरा। Phase two and real account भी मैंने ब्रीच करा, आपको पता है Funded Next का, एंड Phase टू पे आके एंड फेज पे, और हर बंदा ये सेम मिस्टेक करता है कि जब चालीस पचास डॉलर का प्रॉफिट रह जाता है वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाता है। यही इमोशंस, यही आपको अपने दिल दिमाग हर एक चीज़ को कंट्रोल करना है उसी पॉइंट पे। भाई हमको नहीं फर्क पड़ना चाहिए कि हमारा टीपी जा रहा है, एसएल जा रहा है, टीपी आ रहा है डन, पचास डॉलर का रहेगा, क्यों खुशी भी नहीं होनी चाहिए। अगर आपको लोग बोलते हैं कि एसएल जा रहा है एक्सेप्ट करो, गम में मत रहो, दुखी मत हो, तो भाई टीपी की खुशी भी होनी चाहिए। मेरे को भी कभी कभी टीपी की खुशी होती है कि टीपी लग गया, टारगेट लग गया, बहुत अच्छी बात है, ये हो गया वो हो गया, अकाउंट क्लियर करने की भी खुशी होती है। भाई आपको इमोशन लेस बनना पड़ेगा लिटरली, अगर आपको सक्सेसफुल ट्रेडर बनना है, you have to be emotionless. आपके हर एक चीज़ में आपको इमोशनलेस बनना पड़ेगा, हर एक चीज़ में आपके इमोशन सिर्फ आप, सिर्फ और सिर्फ आपकी फैमिली के लिए एग्जिस्ट करने चाहिए, सिर्फ आपकी फैमिली के लिए, आपके पेरेंट्स के लिए, आपके मम्मी मम्मी पापा के लिए, ब्रदर सिस्टर्स के लिए, बाकी हर एक चीज़ में आपको इमोशनलेस बनना पड़ेगा। एंड यही था आज का मेरा मतलब मेनली जो मैंने गलतियां करी आपको बताई, और ये गलती मेनली अब मैं रिपीट नहीं करूंगा क्योंकि मैंने आप सबको बताई है, और मतलब मेरे को याद रहेगी। अब मैं देखूंगा उस टाइम के बाद कि भाई ऐसी गलतियां कर रहा तो ये गलतियां रिपीट नहीं करनी है मेरे को। मेनली एट द एंड इसमें एक ही सीख है कि इमोशंस पे काम करो, अपने इमोशंस को कंट्रोल। अगर अब मेन चीज़ क्या है, नींद की भी गलती है, मेरी भी गलती है कुछ, but at the end emotions की मेन गलती है। क्योंकि अगर मैं फिफ्टी डॉलर्स का प्रॉफिट रह गया, सोचता कि आराम से क्लियर कर लूंगा, है ना, क्योंकि मेरे दोनों के टारगेट लग गए थे, बट मेरे को क्या था उसी दिन क्लियर करना है, जल्दी कर रहा था मैं, जल्दी। I was not trusting the process, I was just rushing the process. Trading में यही मेन चीज़ है भाई, लोग बोलते हैं ट्रस्ट दी प्रोसेस, इसका मतलब क्या है कि भाई प्रोसेस को स्लो स्लो करो, यही मेन चीज़ है, रश मत करो। लोग फास्ट, मेरे को भी जल्दी है कि भाई जल्दी पैसा कमाना, जल्दी पैसा करना, ये करना है वो करना है घर वालों के लिए, उसी जल्दी के चक्कर में ब्रीच हुआ। अब होना क्या है, दोबारा से स्टार्टिंग से घिसो, नया नया अकाउंट लो, दोबारा से क्लियर करो। तो यही मेन चीज़ है, स्लो करो, don't rush the process, just trust the process. And वही स्ट्रेटजी वगैरह कुछ मैटर नहीं कर रही है, जस्ट अब इसमें क्या स्ट्रेटजी मैटर करेगी भाई, इमोशंस। एट द एंड जब तीस चालीस डॉलर का रह गया है तो इमोशंस पे ही सारी गेम आती है, आपकी साइकोलॉजी पे कि कंट्रोल कर पा रहे हो या नहीं। अब आपके सामने मैं भी नहीं कर पाया तो बहुत जल्दी, but I will overcome these all things and बहुत जल्दी आऊँगा मैं, अब दोबारा से नया अकाउंट लूँगा। एंड मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में। और जो भी मैंने गलतियाँ करी गाइस, मतलब मेन सबसे ज़्यादा स्मार्ट कौन है, अपनी गलतियों से तो हर बंदा सीखता है, मैं सीख लूँगा, लेकिन अगर आप मेरी गलतियों से सीख रहे हो तो आप मेन वो बंदे हो, स्मार्ट बंदे हो। तो जितने भी ट्रेडर्स हैं सबकी गलतियों से सीखो, आप सबकी गलतियों से सीखो।
है ना। मेन बंदा वही है जो बंदा सामने वाले की गलतियों से भी सीख रहा है। लोग मेरे से पूछते हैं कि मेरा मेंटर कौन है, ये कौन है, वो कौन है। भाई each and every one is my mentor. सबसे सीखो जो जो आपको सीखने से मिल रहा है, जो भी। अब इस ए बंदा है, मान लो ये एक बंदा है, ए बी सी तीन बंदे हैं, जो भी आपको सीखने से मिलता है तीनों से, तीनों से सीखो, है ना। No one is my mentor, literally no one. मैंने कुछ किसी से सीखा है, कुछ किसी से सीखा है, तो ये मेन चीज़ है। और मेन क्या है, सबकी गलतियों से भी सीखो, है ना। प्रॉफिट तो सब कर लेंगे, ये चीज़ें वो कर लेंगे, बट अगर आप गलतियों से सीख रहे हो तो आप बहुत जल्दी सक्सेसफुल ट्रेडर बन जाओगे। एंड एट द एंड सिर्फ एक दोबारा टिप दूंगा कि अपने इमोशंस पे कंट्रोल करना सीख जाओ। इमोशंस पे जितनी जल्दी कंट्रोल हो जाएगा, है ना, इमोशन लेस बन जाओगे आप, उतनी जल्दी आप ट्रेडर बन जाओगे। कोई स्ट्रेटेजी आपको सक्सेसफुल ट्रेडर नहीं बनाएगी, सिर्फ आपका माइंडसेट और आपके इमोशंस आपको सक्सेसफुल ट्रेडर बनाएंगे। उतनी जल्दी काम करो और उतनी जल्दी आप बन जाओगे। Thank you.